Hello everyone, welcome to Gurukul Agri. Manipulation के ऊपर बात करेंगे, लाइफ लेसन है ये, कोई एक प्रेजेंट सिचुएशन को लेके नहीं है। ये ये है कि जैसे लाइफ में बहुत बार ऐसी सिचुएशन बन जाती है जब हम ओरिजिनल और एक मतलब एक्चुअली जो पर्सन परटेंड कर रहा है, परटेंड इन द सेंस दिखावा कर रहा है, तो वो मैनिपुलेशन कैसे यूज़ करता है उसके ऊपर बात करेंगे। ये लेक्चर ऐसे है कि आप ये मानिए कि आज तक का जो हमारा एक्सपीरियंस है, ठीक है, उसके बेसिस पे मैनिपुलेशन जैसे हर किसी को पता होता है, ठीक है। मैनिपुलेशन होता क्या है, अपने अपनी भाषा में इसे अलग तरफ से यूज़ किया जाता है। कोई इसे हेर फेर करना बोलता है, जैसे बातों में हेर फेर करके कैसे सामने वाले को उलझाया जाए। तो इसको अगर आपने समझ लिया तो ज़िंदगी में बहुत बार ऐसे डिसीजन लेने पड़ेंगे, बहुत बार ऐसे होता है। कौन इसे यूज़ करता है, कब कब इसे यूज़ करता है और क्यों हम ये वीडियो डाल रहे हैं, क्या इसका इम्पैक्ट होता है और कैसे ये मैनिपुलेटर को हम समझ सकते हैं, कैसे इनसे बच सकते हैं और हमारी क्या ड्यूटी बनती है इनको रोकने के लिए, ठीक है, या ऐसी चीज़ों को रोकने के लिए इन फ्यूचर में। ओके, रीज़न सबसे पहले तो मैं आपको ये बोलूँगा कि रीज़न ये है कि जो सिलेक्शन जिनका हो जाता है, चलो हम एक अगर एएफओ की ही बात कर लें, ठीक है, फ्रेशर और जो ये सब है इन फ्यूचर में जो एएफओ बनने वाले हैं, तो आप क्रिटिसिज्म से बच सकें और आप सही को और गलत को एक पहचान पाएँ, और अगर सही गलत को भी छोड़ें एटलीस्ट आपको ये पता हो कि आपको करना क्या है, ठीक है। तो ये लाइफ लेसन आपको इतना काम आएगा कि कोई भी कोई भी सिचुएशन हो, आपको कुछ भी, अगर आपको एक पेन भी बाय करना होगा तभी भी आप उसे ये चेक कर पाओगे कि ये सही था या गलत था। ओके, मेंटल हरासमेंट जो इन फ्यूचर आपको होगी, क्योंकि ये मैनिपुलेशन ऐसा होता है कि जब कोई आपके साथ कर देता है, बाद में आप एक गिल्टी फील करते हो, और आप में से बहुत सारे ऐसे होंगे जिनके साथ ऐसा हुआ होगा। चलिए, तो यहाँ पे यह है कि मैसेज है सबसे पहले, those are not get selection. मैं आपके लिए बोलना चाहूँगा, पहली बात तो हमारे जितने भी आज तक के वीडियो होते हैं उनमें एक मैसेज होता है, और हम स्पेशली ज़्यादातर ट्राई करते हैं कि उनके लिए एक थोड़ा मोटिवेशन रहे, ताकि उन्हें पता रहे कि हाँ, कि मतलब हम भी कर सकते हैं। उनके साथ थोड़ा मतलब जो है ये, क्योंकि ईएफओ में ये होता है साठ क्वेश्चन है, पाँच सात किसी काम के नहीं होते हैं, ठीक है, बाकी के जो बचे हैं एक आधे नंबर से आपकी इनएबिलिटी और इनकैपेबिलिटी जज नहीं की जा सकती। जिसने टॉप किया है और जो एक नंबर से रहा है फाइनल में, दोनों की जो मेंटल एबिलिटी है इक्वल हो सकती है, और ये जो है ये टॉपर बन सकता है कभी भी। ये एएफओ का एक्चुअल में मिथ, जो ये मिथ नहीं, ये ट्रुथ है। ओके, चलिए, तो यहाँ पे ये होता है कि इससे होता क्या है, फ्रेशर्स के लिए है कि अक्सर अपन बम्बार्डिंग देखे, बम्बार्डिंग क्या होती है, एडवर्टाइजमेंट, री एडवर्टाइजमेंट, कि इतनी एडवर्टाइजमेंट करो किसी चीज़ की कि उसे हजार बार बोलो और वो झूठ भी सच लगे, और इसे हम बोलेंगे हिप्नोटाइज।
कि वो पर्सन हिप्नोटाइज हो जाता है किसी भी टाइप से। फॉर एग्जाम्पल, बहुत बार ऐसा होता था, बहुत बार ऐसा होता है, हम जब मार्केट में भी कुछ चीज़ लेने जाते हैं तो एक चीज़ होती है जिसकी जो एक्चुअल में जो वर्थ होती है वो जीरो होती है, लेकिन वो बार बार एडवर्टीज की फेसेस पे उसका बिजनेस चल रहा होता है। चलिए बात करेंगे कौन इसे यूज़ करता है। सबसे पहले मेनली पॉलिटिशियन यूज़ करते हैं। इलेक्शन के वक्त आप लोगों ने सुना होगा बात को कैसे घुमाया जाता है, हर बार नई बात लाया जाता है, पब्लिक का सेंटिमेंट यूज़ किया जाता है, इमोशंस के बेसिस पे उनको जो है वोट लिए जाते हैं। ठीक है, सो ज़्यादा जो है mainly politician, businessman, business purpose के लिए जब भी उन्हें लगता है कि उनका बिजनेस कम हो रहा है या मोनोपोली बनाना चाहते हैं, बिजनेस को बढ़ावा देना चाहते हैं, तो वो ऐसे प्रिटेंड करेंगे, प्रिटेंड ऐसे प्रिटेंड करेंगे, ऐसे दिखावा करेंगे कि सब कुछ वो ही है और वो ही ट्रू ब्लू है। अदर्स एक्टर्स, आजकल जैसे एक्टर्स भी यूज़ करते हैं फिल्म को प्रमोट करने के लिए, और, और भी ये ज़िंदगी में बहुत बार यूज़ होता है। मतलब मैनिपुलेशन एक ऐसी चीज़ है कि अगर किसी ने भी ऊपर जाना है तो वो सबसे पहले तो नेगेटिविटी यूज़ करेगा, क्योंकि पॉजिटिविटी से नेगेटिविटी ज़्यादा बढ़ती है, ये बात आपको भी पता है। अगर इस वीडियो या किसी भी वीडियो का थंबनेल ऐसा लगाएं कि वो नेगेटिव वाइब ज़्यादा आए तो ऑब्वियसली क्लिक ज़्यादा होंगे। क्या है, क्योंकि ये हमारे एक नॉस्टैल्जिया होता है, नॉस्टैल्जिया कि हमारा जो इंट्यूशन है वो नेगेटिव में ज़्यादा ये करता है, उसे पिंच करता है, लेकिन वो मैनिपुलेशन का सबसे पावरफुल नॉस्टैल्जिया होता है। ओके, सो ये मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ मोनोपोली और इस सब बनाने के लिए। आगे बात करते हैं टाइप ऑफ मैनिपुलेशन। आप सभी किस कोई ना कोई ऑलमोस्ट ऑफ द स्टूडेंट जो पिछले चार साल से मैं, ठीक है, वो इसका किसी का शिकार हुए होंगे। कमेंट करके बताना आपको किस टाइप के मैनिपुलेशन का आप शिकार हुए होंगे, कभी भी कहीं भी हो, किसी भी टाइप का हुआ हो। सबसे पहले पर्सन जो है वो आपकी इनसिक्योरिटीज़ के ऊपर खेले, खेलेगा। इनसिक्योरिटी आपको ये फील करवाएंगे, जैसे पॉलिटिशियन है, कोई भी है, वो आपको ये फील करवाएंगे कि आप हमारे बिना इनकैपेबल हो। अगर आप हमारे साथ, हमारी साइड में नहीं आ रहे हो, that means you are are not insufficient in your, जो भी आप गोल अचीव करना चाहते हो तो आप वो कर ही नहीं पाओगे, लैक कर रहे हो। नंबर दो पे डिनाइल और लाइंग, हर बात पे झूठ बोलेंगे, पुराने झूठ को दबाने के लिए अगला झूठ बोलेंगे। इसके बाद सबसे जो डेंजरस है वो है चेंजिंग द सब्जेक्ट। कुछ मत समझना इस टॉपिक से, बस ये समझ लेना कि सब्जेक्ट को चेंज कैसे करते हैं, बस। वेट, हम्म, तो अगर इसमें आपको इतना भी आ गया ना, changing the subject, changing the subject, ये कैसे चेंज होता है, ठीक है। एक बात चल रही है अभी, ठीक है, इसके ऊपर अगर कोई वीक जा रहा है, ठीक है, तो क्या करो, नई बात शुरू कर दो, ठीक है, टॉपिक ही चेंज कर दो, ऐसे वर्ड्स लाओ कि इनका महत्व खत्म हो जाए, ठीक है। अब ये बात हुई, इस बात पे, बात पे भी अगर वो दब रहे हैं तो नया टॉपिक लाओ, नया टॉपिक लाओ, हर दिन एक नया टॉपिक, हर दिन। और ये अगर वो दो से तीन या एक दिन में तीन चार बार करता है मैक्सिमम बच्चे शायद उनको पता चलता है कि टॉपिक चेंज करना है, सब्जेक्ट जो है वो चेंज ही कर देते हैं, मुद्दा जो है वो चेंज ही कर देते हैं, और कॉन्फिडेंस ओवर इन पर्सन में, ठीक है। चलिए, तो इससे जरूर बचिएगा। उसके बाद है गोल पोस्ट। गोल पोस्ट काफ़ी पर्सन, जैसे कि आप, जैसे कि हम जॉब करते हैं बैंक में जाके, अगर आप एएफओ हो तो आपके सीनियर होते हैं, अगर उन्होंने आपको आ, मतलब थोड़ा लेस दिखाना है, कम दिखाना है, तो वो क्या करेंगे, अरे ये टारगेट अचीव करो, टारगेट अचीव कर लिया, नहीं नहीं आप टाइम पे नहीं आते हो, ठीक है, टाइम पे भी आ गए, नहीं नहीं आप सिंसियर नहीं हो, आप सिंसियर भी हो गए, आपने मेल का रिप्लाई नहीं किया, तो वो कुछ ना कुछ गोल पोस्ट चेंज करते रहते हैं, ठीक है। फियर, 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 अगर मैं आपको कॉल करके ये बोलूँ, अगर आप मतलब आ, हमने आपके साथ कुछ गलत किया है और मैं कॉल करके भी आपको बोलूँ कि आप स्टूडेंट हो और स्टूडेंट रहिए, ठीक है, तो वो एक फियर है कि जो हम आपके सामने ऑरा बना रहे हैं, हम आपको ये कह रहे हैं कि हम कुछ ऐसा कर देंगे। मेरा, मैं कहना क्या चाह रहा हूँ समझ रहे होगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये है कि जो ये फियर वाला है, जैसे कि अगर हमें भी कोई ये बोला जाए कि उनके पास ये टॉपर है तो ये मतलब क्या हो जाएगा, इससे हम डर जाएंगे। ऑब्वियसली नहीं डरेंगे। हम पिछले चार साल से अपने जो क्वालिटी है या जैसे कि लोग पर्सन स्टूडेंट के साथ जो बॉन्डिंग है, इंटरकनेक्टेड है, उसी के बेसिस पे हमारा गुरुकुल है। ओके, आगे है सोशल इनइक्विटी, ठीक है, क्योंकि इसमें ये होता है कि टॉपर, मैंने पहले बोला, अगर जैसे पहली बार जो पहले टॉपर थे और ये वीडियो का जो था ये गुरुकुल ने शुरू किया था, और इसके बाद जैसे भी इसका मेन मोटो ये था कि कुछ ना कुछ स्ट्रेटजी और मोटिवेट पीपल को किया जाए, उनको स्टूडेंट को ये पता हो कि हाँ हम कर सकते हैं। अगर किसी के दो चार नंबर कम आ रहे हैं, ऊपर आ रहे हैं, कोई मतलब नहीं है, क्योंकि यहाँ पे एप्टीट्यूड रीजनिंग में फिर भी हम कह सकते हैं कि वो इनसिग्निफिकेंट, लेकिन ये एग्रीकल्चर में पाँच सात नंबर से कुछ नहीं होता। या तो आप पूरे, अगर या तो अगर सारा आ रहा है तो टॉप पे, अगर उस दिन या उस टाइम पे आपने प्रिपरेशन नहीं करी तो हो सकता है आपके बीस भी आए, तो ये कोई सेंस है ही नहीं है, ठीक है। चलिए अब आता है गैस लाइट। गैस लाइट भी ऐसा होता है कि सामने वाला जो विक्टिम है, सेकंड पर्सन, उसे ये ही फील करवा दो कि हाँ तू ही गलत था, ठीक है, कि वो इतना अंडर और ये उन लोगों के पास होता है जिनमें कॉन्फिडेंस कम होता है। ओके, आगे बात करते हैं यहाँ पे चेंजिंग, ये चेंजिंग the subject हो चुका है, ठीक है। आगे है recruiting other with help manipulation. अब किसी और को भी रिक्रूट कर लो, किसी और को भी बीच में कर लो, इसे मैं थोड़ा एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है, इसे मैं यहां पे एक्सप्लेन करना चाहूंगा। फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, अगर हमें किसी को विलीफाई करना है, डिफेम करना है, तो हम क्या करेंगे, जो उसने एक्ट किया है, ठीक है, जो उसने एक्ट किया है, ठीक है, उसने कोई भी एक्ट किया है, फॉर एग्जाम्पल हमने किसी स्टूडेंट का वीडियो डाल दिया, तो हम कैसे ना कैसे करके चार से पाँच दिन बाद, ठीक है, जब वो स्टूडेंट नॉर्मल हो जाएगा, जब वो स्टूडेंट नॉर्मल हो जाएगा चार से पाँच दिन बाद उसे कॉल करेंगे और दो तीन बार में उसे इंसिस्ट करेंगे, और वो इंसिस्ट करने के बाद हम क्या करेंगे, एक उसका उसे बोलेंगे नॉर्मल आप ये बोल दो, ठीक है। और उसके बाद क्या करेंगे, हम खुद आएंगे दस मिनट में उसे ये क्या खुद एक्सप्लेन करेंगे आगे बढ़ के, और फिर चल के उसे कम बोलने देंगे और दो मिनट में उसे लास्ट में ऐड कर देंगे। ये जो है इसे बोलेंगे हम कि उनको भी शामिल कर लो, ठीक है, कि सामने वाले के जो आ, मतलब कमजोरी है, मतलब जिन्होंने उन्होंने ऑलरेडी एक्ट ऐसा कर दिया है तो उसको भी अपना बना लो, ठीक है। ये भी एक ऐसा होता है। चलिए, how it be implemented. साम दाम दंड भेद सबने सुना है। दंड या दाम यहाँ पे एप्लीकेबल होता नहीं है, क्योंकि मेरा मानना है कि कोई भी स्टूडेंट है वो कभी स्पेशली प्रेजेंट के सिनेरियो में जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आज के टाइम में सिलेक्ट सिलेक्शन ले रहा है, वो कभी भी दाम का ये लॉजिक नहीं है। इवन कल जो स्टेटस है उसके बाद काफ़ी स्टूडेंट का ये आया कि सर अगर कोई आ, मतलब रुपए लेके ऐसा कुछ करता है तो उसको थोड़ा एक्सपोज करना चाहिए। ऐसा है ही नहीं है, टू बी फ्रैंक, ऐसा है ही नहीं है, ठीक है, ऐसा है ही नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे स्पेशल ये स्टूडेंट के सिनेरियो में बाकी जगह पे होता है, पॉलिटिशियन में आपने सुना होगा कि उसका दाम पूछ लिया, ऐसा कुछ कर लिया। साम उसको अपना घर का बनाओ, ठीक है, और उसको अपना घर का बनाओ और उसको थोड़ा उसे मतलब जो भी अपने को कंटेंट अपने को जैसे यूज़ करना उसको वैसे यूज़ कर लो। दंड उसको डिफेम विलीफाई कर दो, ठीक है। और भेद, भेद यहाँ पे आप हमारा हमारे ऊपर एप्लीकेबल कह सकते हो। कैसे कि जैसे हमारी एक वीकनेस बन गई, हमने किसी स्टूडेंट का वीडियो अपलोड कर दिया, ठीक है, तो उसमें से क्या करो, इसको कैसे ना कैसे करके मैनिपुलेट करो, इसको मतलब क्या करो, इसकी जो वैल्यू है इसको कम करो, इसे माइनस करो, कैसे ना कैसे करके। अगर मैं ये बोलना चाहूँगा, यहाँ पे इस बार वैकेंसी अच्छी थी और अगर आपका इतना वो सिलेक्शन हुआ है, मतलब हर इंस्टीट्यूट का हुआ है, तो आप हमारे ये जो हमने अभी तक तीन चार वीडियो डाले थे, आप हमारे ही स्टूडेंट को क्यों टारगेट कर रहे हो, ठीक है। आप जाइए ना अपने टू नाइन्टी नाइन के पास। तो ये जो है कहीं ना कहीं एक यहाँ पे ये दिखाता है कि शंका पैदा करता है कि आप हमारे स्टूडेंट के साथ ही क्यों, तो इसे बोलेंगे हम भेद, क्योंकि बच्चों को इसका पता भी नहीं होता है कि उनको उनको इन्फ्लुएंस कर दिया जाता है। और पहली बात यहाँ पे आगे से हमें खुद प्रॉमिस करेंगे कि क्या क्या चीज़ों का हम ध्यान रखेंगे ताकि ये जो है आगे से ऐसा करने की ज़रूरत ही ना पड़े। ओके, तो यहाँ पे शुरू करते हैं एक एग्जाम्पल, एक और तरीका है। फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, यहाँ पे किसी बच्चे ने, यहाँ पे किसी बच्चे ने, किसी बच्चे ने I B P S A F O main test series हमारा लिया है, जैसे कि गौरव पाटीदार ने, मैं सीधा बोलूँगा, पिछली बार भी वीडियो में हमने टेस्ट सीरीज बोला था, तो टेस्ट सीरीज is okay, हमें कुछ वो बड़ा नहीं बनना है। तो यहाँ पे I B P S A F O test series जो है, ठीक है, तो जब मेरे को कहीं पे स्क्रीनशॉट दिखाना होगा तो मैं इसे रिमूव कर दूंगा, इसका नाम चेंज करके, और ये क्या दिखेगा, I B P S A F O mains, ठीक है, क्या लगेगा, ये क्या है, ये टेस्ट नहीं है, ये क्या है, कोर्स है। हालांकि वो बच्चा जब वीडियो में बोलेगा कि मैंने टेस्ट सीरीज लिया, लेकिन बोलेगा कोर्स, तो इससे क्या एक मैसेज आएगा कि वो बच्चा ही झूठा है, तो उसको खुद बहुत ज़्यादा वो अलग दुनिया में चला जाएगा, वो मेंटल हरासमेंट में चला जाएगा। और ये हम लास्ट टाइम गौरव पाटीदार के साथ कर सकते थे, हमने नहीं किया। इसकी जो हमें इसके बदले में हमें क्या मिला, इसके बदले में हमने उनके दिल में जो है वो जगह बना पाई, और इसके लिए मैं खुश हूँ। तीस नवंबर को इनका, तीस नवंबर, ठीक है, और एक दिसंबर Gaurav, happy congratulation for your marriage, बस इतना बोलूँगा, इसके बाद और किसी कंट्रोवर्सी में नहीं, ठीक है। चलिए, हाँ, इम्पैक्ट, ठीक है, इसका मेंटल हरासमेंट, आपके जो अच्छे दिन है बुरे दिन बन जाएंगे, ठीक है। अगर आप इसका कभी शिकार होते हो इन फ्यूचर, कभी भी होते हो, घर पे भी हो जाते हो, जैसे अगर घर में भी कई बार, जैसे मेरे को याद है, जैसे हमारे घर में बड़े, अ, कई बार ऐसा बोल देते थे कि आपके इस पर्सन ने आपके लिए इतना किया है, वो भी एक मैनिपुलेशन है, किसी बच्चे के ऊपर दब-, दबाव बनाना, ये भी एक मैनिपुलेशन का टाइप है। तो यहाँ पे यह है कि आप कभी अगर आपके पास ऐसा हो जाता है ना, तो आप एक इन गिल्टी फील करोगे। प्रिवेंशन, सो यहाँ prevention is better than cure. तो कैसे हम उसे प्रिवेंशन कर सकते हैं? वैक्सीनेशन। वैक्सीनेशन में और, अ, जो हम क्या होता है ना कि बाद में जो हम इंजेक्शन लगाते हैं, इनमें फ़र्क होता है। वैक्सीनेशन और इंजेक्शन में फ़र्क, वैक्सीनेशन क्या होता है? प्रिवेंशन होता है। अब इसको कैसे हम कर सकते हैं? वैक्सीनेशन ये होता है कि आप कोई ऐसी एक्ट ही ना करो पहले ही। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे जब मतलब अगर हमारे लिए मैं एप्लीकेबल करूँ तो जब हमने स्टूडेंट का, अ, दो जितने भी सिलेक्ट हुए उनका डाटा अपलोड किया तो उनका नाम को भी हमें रिमूव कर देना चाहिए था, ठीक है। तो नाम भी नहीं दिखना चाहिए ताकि ऐसा कुछ आगे कंट्रोवर्सी क्रिएट ही ना हो, छोटे बड़े का कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। तो ये स्टूडेंट के एंड से क्या है कि ऐसा कुछ आप करो ही नहीं, ठीक है, कि, अ, जिससे क्या हो कि आपको भी कल को ये लगे कि अरे मैं कहाँ फंस गया, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे यह है कि इथिक्स, हर पर्सन के इथिक्स होने चाहिए। यूपीएससी में इथिक्स सब्जेक्ट क्यों लगाते हैं? क्योंकि जब एक पर्सन पावर में चला जाता है, आईपीएस, आईएएस, उसके पास इतनी पावर होती है वो कितना भी रुपया कमा सकता है, लेकिन अगर उस पर्सन के इथिक्स हैं तो वो अपने सिद्धांतों पे अड़ा रहेगा। और ये एक कॉमन चीज़ होती है आईएएस और आईपीएस में, इसीलिए इथिक्स और हर पर्सन के सिद्धांत होने चाहिए। अगर किसी पर्सन के सिद्धांत नहीं है that means वो पर्सन उस, वो उस लेवल का ही नहीं है। इथिक्स होने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और जिसके इथिक्स नहीं होंगे वो हर बात पे कुछ ना कुछ बोलेगा, हर बात पे ट्राई करेगा आपको कुछ ना कुछ बोलने की। इंट्रिकेसी, गहनता को समझना है, ठीक है। जब आपको कुछ भी कुछ बोले उसको गहनता से आराम से समझिए, ठीक है। टाइम दीजिए, टाइम, टाइम, ट्रू ब्लू, जो हो वो बोलो, कोई आपको किसी को खुश करने की जरूरत नहीं है, कोई किसी को ज़्यादा, जो आपको लग रहा है वो बोलो, ओके। नंबर दो, कभी भी किसी के ऊपर ईजिली ट्रस्ट मत करो, ठीक है। कोई भी चीज़ का फैसला लेना है तीन चार चीज़ों से लीजिए। नंबर एक, ठीक है, वेरिफिकेशन, ठीक है, कोई भी चीज़ का करना है, ठीक है। नंबर दो पे हिस्ट्री, हिस्ट्री ऑलवेज इंपॉर्टेंट होती है। ये शायद काफ़ी स्टूडेंट को लगता होगा कि करिकुलम में, जो स्कूल के करिकुलम में हिस्ट्री होती है, ये क्या होती है? हिस्ट्री इंपॉर्टेंट होती है। हिस्ट्री से पता चलता है, ठीक है, कि जो चीज़ें हैं वो कैसे बदली जाती हैं, ठीक है, और चीज़ों में एक्चुअल में वर्थ किसकी है, ये चीज़ पता लगती है। ओके, आगे जो है सेटिस्फाइड कम के साथ हो जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ऐसा कुछ मत करो कि आपको वो चीज़ हो। इंटेलिजेंटली सबको रिस्पॉन्ड करो, वेरीफाई your job. इसके ऊपर हम एक बोलेंगे, आ, शायद इस बार मेरे ख्याल से एक या दो स्टूडेंट का आ, जो डाटा है, ठीक है, वो जो मतलब उनका रिजल्ट था वो शायद हमारे टेलीग्राम चैनल पे अपलोड हो गया था, हम उसे रिमूव भी कर देंगे चेक करने के बाद, दो तीन दिन लगेंगे चेक करने में सभी का। वैसे तो हम हर बार चेक करके डालते हैं, लेकिन इस बार क्या हुआ कि जैसे जो वीडियो उसी दिन डाला तो ऑलमोस्ट सभी का चेक था, लेकिन कुछ का नहीं भी चेक था। तो अगर ऐसा कुछ होता तो आप कभी भी GURUKUL AGRI के ऊपर मेल कीजिए, कॉल कीजिए, हम एक स्टूडेंट अपना कम कर देंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं करने देंगे कि जो हमने चार साल में क्रेडिबिलिटी कमाई है उसके ऊपर दाग लगे, ठीक है। कभी भी मेल कीजिए, हम अपना स्टूडेंट एक कम कर लेंगे, there is a no problem. अगर ऐसा कुछ हुआ है तो ऑब्वियसली बात है हम उसे रेक्टिफाई करेंगे। चलिए आगे है सिम्टम ऑफ मैनिपुलेटर। तो इनके क्या सिम्टम होते हैं पॉलिटिशियन में, और इन सब में जो सिम्टम है वो कॉमन होते हैं। या तो वो पर्सन इतना ओवर कॉन्फिडेंट होगा और या इमेच्योर होगा, ठीक है। इतना ओवर कॉन्फिडेंट होगा कि वो बातें ही जैसे बहुत बड़े लड़ी करेगा। और आगे है कि वो क्या करेंगे, खुद ज़्यादा स्पीक करेंगे जब किसी के साथ कॉन्वर्सेशन करेंगे, ठीक है। जो विक्टम, मैं उसे विक्टम ही बोलूँगा क्योंकि आगे चल के वो मेंटल हैरेसमेंट का शिकार बनता है, ठीक है। तो वो जो सेकंड पर्सन है उसे मैं विक्टम बोलूँगा, वो कम बोलेगा और वो नर्वस रहेगा, अनकंफर्टेबल रहेगा। उसकी आँखों में, फेशियल एक्सप्रेशन में आप जज कर सकते हो कि ये पर्सन अभी कंफर्टेबल यहाँ पे नहीं है, ओके। चलिए आगे बात करते हैं। यहाँ पे हमने आज तक बम्बार्डिंग क्यों नहीं की? बम्बार्डिंग इन द सेंस की री एडवर्टाइज, इतनी एडवर्टाइज करो, इतनी एडवर्टाइज करो कि हर जगह पे बस उसे हम ही नजर आए। ये क्यों नहीं करी? पहली बात, ये जो एग्रीकल्चर एजुकेशन है इसमें बम्बार्डिंग होनी ही नहीं चाहिए, एजुकेशन बाहर होना चाहिए। पहली बात, आप अपना जो आप काम कर रहे हो उसको बताओ, एक दो बार बताओ, दैट्स ऑल, ठीक है। आगे सामने वाले की मर्जी। So education out of the ये होना चाहिए। नंबर दो, स्टूडेंट इंटरकनेक्ट होते हैं ऑलवेज, ठीक है, बहुत होशियार होते हैं। और जैसे संदीप मोहंती का विलीफिकेशन के बाद, ठीक है, तो इसके बाद जो है हमने सोच लिया था कि ऐसा कुछ करेंगे ही नहीं जिससे क्या होगा कि मतलब बहुत ज़्यादा स्टूडेंट वो हो जाए। इसके जो इनके विलीफिकेशन के बाद क्या हुआ था कि हम कभी जैसे क्या हुआ था कि जैसे मैंने पहले एग्जांपल दी, दस से पंद्रह दिन के बाद इनको कॉल गया, ठीक है, पहले कोई कॉल नहीं था, ठीक है, हमने उसे उसी दिन उनका वीडियो अपलोड किया था। और उसका क्या किया कि जब उनको कॉल किया गया तो पंद्रह मिनट कम से कम या जितने मिनट बात हुई उससे दस से बीस सेकंड की कॉल को आ, क्या किया गया, सारी को रिकॉर्ड किया गया, उसको ट्रिम कर दिया गया, ठीक है, तो उसको कट करके इतना और यूट्यूब पे डाल दिया गया और उसको इतना मेंटल हरासमेंट किया गया कि उसके बाद वो बोले कि सर हम लाइव आ जाते हैं, ठीक है, क्योंकि एटलीस्ट हमें पता है कि स्टूडेंट अगर स्टूडेंट कर देता है, अगर वो स्टूडेंट आपके लिए हुआ ना, तो जो है वो लाइव आ जाता है, लेकिन हमें वो लाइव भी डिलीट करना पड़ा क्योंकि कल को चल के वो कंट्रोवर्सी बढ़ती ही जाती, कहीं ना कहीं वो रोकना ही होता है और इसी बात का फ़ायदा लोग उठाते हैं, ठीक है। लेकिन ये जो है ये लेसन आपको पूरी ज़िंदगी, हमारी क्या ड्यूटी बनती है आगे से। आज के बाद मैं एक आपसे प्रॉमिस करता हूँ, कोई भी GURUKUL AGRI किसी की भी सक्सेस वीडियो अपलोड करेगा, चार चीज़ें हम मेंशन करेंगे। नंबर एक, किसने अप्रोच करी, ठीक है, किसने अप्रोच करी फर्स्ट, ठीक है। पहली बात तो अगर किसी की किसी भी स्टूडेंट ने कहीं पे भी इंटरव्यू दे दिया है तो GURUKUL AGRI उसका दोबारा नहीं डालेगा। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ कि अगर ऐसा कुछ है तो कि है तो किसने अप्रोच करी, यहाँ पे इंस्टीट्यूट ने स्टूडेंट को और स्टूडेंट ने इंस्टीट्यूट को। ये चीज जब क्लैरिफाई हो जाए, मेरे ख्याल से 90% प्रॉब्लम is sorted it out, ठीक है, इस कोई प्रॉब्लम नहीं है। आगे है किस डेट को रिकॉर्ड हुआ, रिकॉर्ड किस डेट को हो रहा है वो डेट जरूर मेंशन करो। हो सकता है रिकॉर्ड वो छः महीने पहले हुआ हो या एक महीना पहले हुआ हो और बाद में उसे मैनिपुलेट किया जाए। मोटो, क्या क्यों ये वीडियो को अपलोड कर रहे हैं, इसका मोटो मोटिव क्या है, ये भी हम आपको आगे से बताएँगे, ठीक है। कोई अल्ट्रेशन तो नहीं है, कोई एडिटिंग तो नहीं है, तो ये भी आप लोगों को बताऊँगे। ये बात का हमारा प्रॉमिस है आपसे, ओके। चलिए ठीक है, और मैं चाहता हूं कि बाकी भी अदर भी इसे फॉलो करें, ताकि ऐसे कि ये एजुकेशन में ऐसा हो ही ना। और बाकी जगह पे तो हम कर भी नहीं सकते, जैसे पॉलिटिशियन है वो तो सब हाई लेवल की चीज़ है, लेकिन हम अपने लेवल पे इतना कर सकते हैं। अगर बात करें अभी तक जिनके इंस्पिरेशनल वीडियो बन गए हैं, बीस पच्चीस वीडियो रिकॉर्ड हो गए हैं, उसमें से जिनका कोई स्पेशल मैसेज है या कुछ ऐसा है कि जिससे कोई किसी को मैसेज जाएगा, वो हम आगे अपलोड करेंगे, अदरवाइज़ आपकी वीडियो डिस्कार्डेड कर दी जाएगी। और एक सजेशन है स्टूडेंट्स के लिए कि आप जो है अगर सोशल मीडिया यूज़ करना चाहते हो तो क्वारा यूज़ कीजिए, ट्विटर यूज़ कीजिए। ट्विटर मुझे बहुत अच्छा लगता है, उसमें रीज़न क्या है कि ट्विटर अगर कोई भी पर्सन किसी बात को मैनिपुलेट कर रहा है तो वो उसके नीचे मेंशन कर देता है। अब कहाँ पे मेंशन कर देता है वो कि जैसे कोई भी कंटेंट है, कोई भी पोस्ट है, ठीक है, तो वाह वो लिख देगा this content, this content, ठीक है, is manipulated.
ठीक है, मैनिपुलेटेड, ओके, तो लिख देता है। और इसी बात को लेके ट्विटर का पिछले छः महीने पहले कंट्रोवर्सी हुई थी कुछ नेता लोगों के साथ, उन्होंने ऐसा ऑटोमेटिकली ट्विटर लिख देता है क्योंकि ट्विटर का एल्गोरिदम इतना अच्छा है और वो यूएसए किसी भी नेता किसी को भी नहीं बख्शता है, कुछ भी आता है उसे रिमूव करता है और तुरंत मैनिपुलेटेड लिखता है, क्योंकि ट्विटर चाहता है कि जो भी उसका यूज़र है वो इंटेलिजेंट बने, ठीक है। और मीम्स ज़रूर देखिए, ये मीम्स का ट्रेंड है, ट्विटर ने शुरू किया था, ठीक है। ये तो जो है मीम्स है, इसे तो ज़रूर देखिए क्योंकि मीम क्या होते हैं, किसी न किसी टॉपिक के ऊपर लेके होते हैं, अच्छे होते हैं। क्वारा, किसी का भी रिव्यू लेना है किसी भी टॉपिक के लाइफ के ऊपर, आपको ये लग रहा है कि इसका कैसे होगा, क्वारा पे डालो, जेन्युइन आपके उसको रिव्यू मिलेंगे, जेन्युइन मुझे बहुत हेल्प करते हैं किसी भी डिसीजन लेने में, ठीक है। चलिए बस इतना कहना चाहूँगा लास्ट में, wish you very all the best कि हम कोई ऐसा काम नहीं करेंगे जिससे पर्सन ये सोचे कि ये डिस्पिकेबल है, ठीक है। और स्पेशली एजुकेशन में ऐसा काम होना ही नहीं चाहिए जिससे पर्सन बोले डिस्पिकेबल है, ठीक है। तो चलते हैं यहाँ पे, यहाँ पे हमारा वीडियो ख़त्म होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, ठीक है, तो आप अपने कॉलीग के साथ शेयर कीजिएगा। ज़िंदगी में कभी भी कोई भी डिसीजन लेना हो, कुछ भी ऐसा आपके हुआ है, घबराइए नहीं, ब्रेव रहिए, ट्रू ब्लू रहिए और अपना काम करता रहिए, क्योंकि जो सच्चा होता है उसको कुछ भी जरूरत नहीं होती। Thank you so much, God bless you all.